व्यापार अगर नहीं चल रहा है या फिर किसी ने आपको कह दिया कि आपका व्यापार बंधन किया हुआ है, या फिर किसी ने कह दिया कि या लक्ष्मी बंधन की हुई है, अब इसे हम कैसे पहचानें कि मेरा व्यापार का बंधन हुआ है या लक्ष्मी का बंधन हुआ है। अब देखो, कोई पर्टिकुलर ऐसा व्यक्ति नहीं होता है कि कोई आकर के आपका व्यापार का बंधन करे या फिर कोई आकर के आपका लक्ष्मी का बंधन करे। नोइंगली बोलो चाहे अननोइंगली बोलो, या नोइंगली बोल सकते हैं या अननोइंगली बोल सकते हैं, कहीं ना कहीं हम कोई छोटी मोटी गलतियां कर जाते हैं और उस गलतियों के कारण वो बंधन हो जाता है, अननोइंगली हो जाता है। या कुछ ऐसा भी होता है कि जब व्यापार बहुत ज़्यादा चल रहा होता है तो कुछ असामाजिक तत्व ही मैं बोलूँगा कि वो लोग आके आपका व्यापार का बंधन कर देते हैं। तो ऐसी कंडीशन में हम कैसे पहचानें और उस व्यापार बंधन को कैसे खोलें, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर व्यापार पहले चलता था, अभी चलते चलते रुक गया है या बंद हो गया है, या पहले से क्लाइंट कम आ रहे हैं, बिजनेस में लॉस हो रहा है, आपके पास क्लाइंट आता है या कस्टमर आते हैं और वो लेकर ही नहीं जा रहे हैं सामान, तो ऐसी कंडीशन पे हम क्या करें। पहला उपाय आपको करना है, एक लेमन लेना है, एक नींबू लेना है। उसे जिस जगह पर आप बैठते हैं या जिस जगह पे आपका कैश काउंटर है, वहाँ पर उस नींबू को आप 24 घंटे रखिए और आप देखिए, बिल्कुल लेमन जो होगा, जो नींबू होगा, वो बिल्कुल साफ सुथरा, नीट एंड क्लीन होना चाहिए, उसमें किसी भी प्रकार का कोई दाग ना हो, ये आप देख लेना। एकदम फ्रेश नींबू रखिए, समझ में आ जाएगा कि आपको इसके अंदर नेगेटिविटी है या नहीं। और उसे 24 घंटे आप अपने व्यवसाय स्थल पे रखिए। उसके बाद उस नींबू को देखिए, अगर उसमें कोई डॉट्स बन जाते हैं तो नेगेटिव एनर्जी है, या फिर नींबू जैसा आपने रखा था उससे कुछ ज़्यादा ही डल हो गया, मतलब एक दिन पुराना नींबू जो होगा वो नॉर्मल डल होगा, परंतु ज़्यादा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि काफ़ी दिन हो गए, मतलब वो आप जैसा नींबू रखोगे ना, आपको समझ में आ जाएगा कि नींबू में कहीं ना कहीं आपको चेंजेस दिख जाएंगे। तो ऐसी कंडीशन पे ये हम ऐसे चेक कर सकते हैं। अब मान लीजिए लेमन का कलर नहीं चेंज होता है, उसके बाद भी ये प्रॉब्लम्स आ रही है, तो हम क्या करें। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपनी दुकान का शुद्धिकरण करना है। अब दुकान का शुद्धिकरण कैसे होगा, आप मार्केट में या आपके घर पे होली वाटर या गंगा जल, जो जिस भी धर्म को आप बिलीव बिलोंग करते हैं, तो आप क्या करें, हिंदू धर्म से अगर करते हैं तो गंगा जल लीजिए, उसमें थोड़ा पानी मिलाइए और पूरी दुकान पे, उस व्यवसाय स्थल पे पानी का छिड़काव कीजिए। उसके बाद एक बड़ा सा दिया लीजिए, दिया लेने के बाद में आप कपूर रखिए, उस कपूर से पूरे शॉप में क्या करें आप उसका आरती दिखाएं, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, पीली सरसों, ये नेगेटिव एनर्जी को हटाने का तरीका बता रहा हूँ। फिर आप डेली सुबह और शाम या रात में, आप सुबह जब भी दुकान खोलें तो पीली सरसों का छिड़काव पूरी दुकान पे करें, और जब आप दुकान को रात में बढ़ा रहे हो, बंद कर रहे हो, शटर डाउन कर रहे हो, तो आप पूरी दुकान पे पीली सरसों का छिड़काव करें और दूसरे दिन सफाई वगैरह हो जाएगी। तो इस तरीके से अगर आप 15 दिन, 45 दिन, 21 दिन, आपकी मर्जी है, अगर आप करते हैं तो आप देखोगे कि आपका जो व्यापार बंधन है वो खुल जाएगा, या अननोइंगली आपने कहीं ना कहीं व्यापार का बंधन हुआ है तो वो खुल जाएगा। और आपको करना क्या है, एक छोटी सी डिब्बी में, प्लास्टिक की डिब्बी हो या नॉर्मल पोटली आप कपड़े की ले लीजिए, कुछ भी आपने, या फिर स्टील की या चांदी की, जो आपको अच्छी लगे, एक छोटी सी डिब्बी में आप पीली सरसों आप अपने कैश बॉक्स पे रखिए और जिस सीट पे आप बैठते हैं या जिस चेयर पे आप बैठते हैं उस चेयर के नीचे अगर पॉसिबल हो तो वहाँ पर भी आप पीली सरसों रख सकते हैं एक छोटे से डब्बे में डाल करके। अगर आपका काउंटर है, गद्दी है, तो गद्दी के नीचे आप रख लीजिए। अगर आपकी चेयर है तो चेयर के नीचे अगर पॉसिबल है तो पीली सरसों आप अपने गद्दे के नीचे रखिए और हर महीने आप उसे जल प्रवाह कर दीजिए। अगर व्यक्ति ऐसा करता है नियमित रूप से 3 महीने, उसका कोई भी व्यापार बंधन है वो अपने आप खुलना चालू हो जाता है, उसको उसके रिजल्ट्स दिखना चालू हो जाते हैं। परंतु ये है कि आपको करना होगा, ऐसा नहीं है कि आपने 4 दिन किया, 5 दिन किया और आप सोच रहे हो कि काम बन जाएगा, तो पॉसिबल नहीं है। लक्ष्मी बंधन को कैसे खोलें? लक्ष्मी बंधन को खोलने के लिए आपको आपके शॉप में साउथ ईस्ट की डायरेक्शन और नॉर्थ की डायरेक्शन हमेशा साफ सुथरी रखनी है। नॉर्थ जो होती है वो नई अपॉर्चुनिटी लाके देती है, आपके पास नए ग्राहक लाके देते हैं। साउथ ईस्ट जो होता है वो कैश फ्लो है, वो लिक्विडिटी है, वो कैश के फ्लो को बढ़ा देती है। अगर नॉर्थ खराब हुआ तो कैश आएगा नहीं। तो नॉर्थ की डायरेक्शन पे पॉसिबल है तो एक मनी प्लांट लगाइए, अगर पॉसिबल नहीं है तो 9 इंचेस बाई 9 इंचेस का एक मिरर लगाइए ब्लैक कलर के फ्रेम में। क्या कह रहा हूं, 9 इंचेस बाई 9 इंचेस, 9 इंच, ठीक है, इतना बड़ा आई थिंक होगा। 9 इंचेस बाई 9 इंचेस का एक मिरर लगाइए और ब्लैक कलर का फ्रेम में आप वहां पे लगा दीजिए, आपका जो नॉर्थ है वो एक्टिव हो जाएगा। अब साउथ ईस्ट में क्या करें, तो साउथ ईस्ट में आप कोशिश करें कि वहां पर एक रेड कलर का बल्ब लगाइए। अगर पॉसिबल नहीं है तो ट्रायंगल शेप में रेड कलर कट करके साउथ ईस्ट में लगाइए। ये भी अगर पॉसिबल नहीं है तो आप मार्केट से या नेट से आप सर्च मारिए, दिया जलता हो, दिया का एक काफ़ी लौ आता हो, जैसे दिवालियों में हम दिया जलाते हैं वैसे ही दिए का एक फ़ोटो लीजिए जिसमें काफ़ी ज्वाला हो, जिसमें अग्नि तत्व दिख रहा हो, दिया छोटा हो बड़ा हो मतलब नहीं है, जिसमें आग दिख रही हो, उस फोटो को लेकर के साउथ ईस्ट में आप लगा दीजिए, वहाँ पे अग्नि आपकी आ जाएगी। और साउथ ईस्ट में कोशिश करिए कि वहाँ पर रेड कलर का प्रयोग आप मैक्स टू मैक्स करें या मिनिमम से मिनिमम करें। ये दोनों उपाय अगर आप करते हैं तो व्यापार बंधन जो हुआ है और लक्ष्मी बंधन जो हुआ है वो अपने आप आपका खुल जाएगा। आपको महीने दो महीने में आपको इसके प्रभाव दिखने लगेंगे।